हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। हमारे यूट्यूब चैनल ak anjaan पर एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम किसी भी संख्या का स्क्वायर विद इन फाइव सेकेंड में निकालना सीखेंगे, यानी कि किसी भी नंबर्स का स्क्वायर पाँच सेकंड के अंदर में निकालना सीखेंगे। तो बने रहिए वीडियो के साथ अंत तक। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तब तक अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए।
हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।
तो दोस्तों, किसी भी संख्या का स्क्वायर निकालने के लिए सबसे पहले आपको यूनिट डिजिट का स्क्वायर याद होना चाहिए। यूनिट डिजिट that means एक से लेकर नौ तक का स्क्वायर आपको याद होने चाहिए। ऑलमोस्ट एक से लेकर नौ तक के स्क्वायर सबको याद ही होंगे। तो चलिए अब ट्रिक की तरफ बढ़ते हैं कि किसी भी संख्या का स्क्वायर कैसे निकाल सकते हैं आप। सपोज करिए हमको स्क्वायर निकालना है ट्वेंटी फाइव का, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर निकालना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले आपको यूनिट डिजिट का स्क्वायर निकालना होगा। पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा। उसके बाद टेंथ डिजिट का स्क्वायर निकालेंगे तो दो का स्क्वायर हो जाएगा चार। दोनों का स्क्वायर निकाल के ऐसे रख लेना है। इसके बाद क्या करना है, इन दोनों डिजिट का मल्टीप्लाई करके पावर में मल्टीप्लाई कर देना, यानी कि दो का पाँच में करना है दो पच्चीस दस, फिर जो दस आया इसका इस पावर में करना दस दूनी बीस, दो पच्चीस दस दूनी बीस करके यहाँ पे यूनिट डिजिट छोड़ के एक डिजिट छोड़ के बाकी बीस को यहाँ पे ऐसे लिख लेना है। इसके बाद इसको कर देना है ऐड, यहाँ पे आ जाएगा फाइव टू सिक्स, छः सौ पच्चीस। इसी तरह से मान लीजिए आपको सत्रह का स्क्वायर निकालना है, तो सबसे पहले आपको यूनिट डिजिट का स्क्वायर निकालना होगा। सात का स्क्वायर निकालेंगे तो सात सत्ते उनचास होगा, एक का स्क्वायर एक होगा, ऐसे लिख लिए। फिर इन तीनों नंबर्स का मल्टीप्लाई कर देना है, सात एक कम सात दूनी चौदह, और मल्टीप्लाई करके यहाँ पे एक डिजिट छोड़ के चौदह लिख लेना है। इसको ऐड कर देंगे फिर नौ चार चार आठ एक एक दो, दो सौ नवासी, सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी, ठीक है। उसी तरह से चलिए मान लीजिए किसी संख्या का निकालना है, अट्ठाईस का निकालना है, अट्ठाईस का स्क्वायर, तो आठ का पहले स्क्वायर करेंगे तो आठ का स्क्वायर करेंगे तो चौंसठ, फिर दो का स्क्वायर करेंगे तो दो दूनी चार, इस तरह से लिख लेंगे हम लोग। उसके बाद इन तीनों नंबर्स का मल्टीप्लाई दो अट्ठे सोलह, सोलह दूनी बत्तीस करके यहाँ पे यूनिट डिजिट एक अंक छोड़ के राइट साइड से छोड़ के लिख लेंगे, बाकी सबको ऐड कर लेंगे तो चार छः दो आठ चार तीन सात, सात सौ चौरासी। इसी तरह से मान लीजिए आपको किसी ऐसे संख्या का निकालना है, जैसे सपोज करिए तेरह का निकालना है, तेरह का स्क्वायर निकालना है, तो तीन त्रिक का नौ, तो नौ जब भी आएगा तो हमेशा जब स्क्वायर यूनिट डिजिट का स्क्वायर सिंगल डिजिट में हो तो उसके आगे एक जीरो भी लिखना होता है। यानी कि जब पहले डिजिट का आप स्क्वायर निकालें, ठीक है, जो यूनिट डिजिट यानी कि इकाई का अंक का जब स्क्वायर निकालें तो हमेशा उसको दो अंक में लिखें। अगर दो अंक में आ रहा है तो कोई बात नहीं, अगर एक अंक में आ रहा है तो आगे एक जीरो बढ़ाएंगे जैसा कि हमने इसमें किया। उसके बाद फिर दूसरे डिजिट का स्क्वायर निकालेंगे वन का, तो एक, एक सौ नौ हो गया। फिर इन तीनों नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे, एक तिहाई तीन, तीन दूनी छः, और यूनिट डिजिट को छोड़ के, ये यूनिट डिजिट हमारा इकाई का अंक छोड़ के यहाँ पे छः लिखेंगे। उसके बाद इसको ऐड कर देंगे तो यहाँ पे नौ छः एक यानी कि एक सौ उनहत्तर, तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर।
उसी तरह से सपोज करिए आपको निकालना है बाईस का square, बाईस का square निकालना है तो सबसे पहले यूनिट डिजिट का square निकालेंगे, इकाई का square चार। अब यहाँ पे देखिए एक अंक में आ रहा है तो इसको डबल अंक में हमेशा हमेशा इकाई के अंक का square दो अंक में लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे इकाई का अंक का square हमने चार लिख लिया, फिर दहाई के अंक का भी square लिख लिए चार, फिर इन तीनों का मल्टीप्लाई दो दूना चार दूना आठ, और यहाँ पे एक यूनिट डिजिट छोड़ के आठ ऐड करेंगे, चार आठ चार, चार सौ चौरासी। इसी तरह से आप कितने भी बड़े से बड़े नंबर्स का सपोज करिए हमको निकालना है, सपोज करिए हमको निकालना है नवासी का square, that is very tough. नवासी का square निकालना है तो सबसे पहले यूनिट डिजिट यानी कि इकाई अंक का निकालेंगे, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी को नोट कर लिए। फिर उसके बाद दहाई के अंक का निकालेंगे आठ, आठ का हो जाएगा चौंसठ, यहाँ पे चौंसठ भी लिख लिए। उसके बाद इन तीनों नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे, आठ नौ बहत्तर और बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस, बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस। तो उसके बाद यूनिट डिजिट छोड़ के आप यहाँ पे एक सौ चौवालीस लिख लेंगे, ऐड करेंगे एक आठ चार बारह चार चार आठ एक नौ छः एक सात उन्यासी इक्कीस हो जाएगा आपका नवासी का square. तो दोस्तों इसी तरह आप किसी भी नंबर का square वेरी इजीली और विद इन फाइव सेकंड में निकाल सकते हैं। बस ज़रूरत है आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस की, थोड़ी सी आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो वो मल्टीप्लाई करने वाले झमेले से आप छुटकारा पा लेंगे। सपोज करिए आपको निकालना है बानवे का square, तो यहाँ पे हम लोग लिख लिए बानवे का square. सबसे पहले इकाई का अंक का square करेंगे तो दो दूना चार, अब चार एक डिजिट में है तो इसको हमेशा दो डिजिट में रखना है। बस ध्यान इस बात का देना कि जब भी इकाई का square निकालेंगे तो उसको दो डिजिट में ही रखना है। अगर दो डिजिट में आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, एक डिजिट में आ रहा है तब भी उसके आगे एक जीरो बढ़ा के उसको दो डिजिट में करेंगे। फिर नौ का square करेंगे, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी जीरो चार हो गया। फिर इन तीनों नंबर का मल्टीप्लाई नौ दूनी अट्ठारह और अट्ठारह दूनी छत्तीस, और छत्तीस हम लिखेंगे तो दाहिने से एक अंक को छोड़ के, यानी कि चार को छोड़ के, यूनिट डिजिट को छोड़ के। फिर सबको ऐड करेंगे चार छः चार आठ, यानी कि चौरासी चौंसठ आ जाएगा आपके बानवे का square. तो दोस्तों ये सिंपल square trick था, इसके लिए आपको बस दो चीज़ का ध्यान देना है। आपको बेसिकली एक से लेके नौ तक का square आपको याद होने चाहिए, और दूसरा ध्यान ये देना है कि जब भी आप इकाई का square निकालें तो उसे दो अंक में रखें। तो दोस्तों धीरे धीरे जैसे जैसे आप इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे आपके हैबिट में उतर जाएगा, फिर आपको आ, बहुत आसान होगा square निकालना बड़े से बड़े भी नंबर्स का। जैसे आपको निकालना हो गया, मान लीजिए अट्ठानवे का square निकालना है, ठीक है, तो वेरी सिंपल, आठ का square करेंगे तो चौंसठ आ गया, लिख लिए। नौ का square की इक्यासी लिख लिए, आठ नौ बहत्तर, बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस, यहाँ पे आप ऐड कर लिए, यूनिट डिजिट छोड़ के सबको ऐड करेंगे, चार छः चार दस, चार एक पाँच एक छः आठ एक नौ छियानवे जीरो चार विद इन फाइव सेकेंड। तो इस तरह से आप कितने भी नंबर्स का square, कोई भी संख्या हो, छोटी या बड़ी हो, विद इन फाइव सेकेंड में निकाल पाएंगे। बस आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। इसको अपने हैबिट में लाइए और जो पुराने मेथड्स आप जानते हैं उसको भूल जाइए, इसको अपने हैबिट में उतारिए और डेली बेसिस पे आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो ज़रूर समझ में आई होगी। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है या इस ट्रिक में कोई भी आपको अपवाद दिख रहा है तो इसे कमेंट में ज़रूर करें।
मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और देखते रहें हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल ak anjaan को।